ये गंदा पानी जर्मनी के ज़ारब्रुकन इलाके से आता है और ज़ारलांड के सबसे बड़े सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में इसे साफ किया जाता है। गर्मी वाले दिनों में भी पच्चीस हजार क्यूबिक मीटर पानी होता है, जबकि बारिश के दिनों में पानी की मात्रा कई बार तीन गुनी तक बढ़ जाती है। टीना फॉलरथुन गंदे पानी की जांच पड़ताल करती हैं। आजकल वो जांच रही हैं कि सीवेज के पानी के नमूनों में कहीं कोरोना वायरस तो नहीं है। इस तरह कोरोना टेस्ट की तुलना में संक्रमण के बढ़ते मामलों का बेहतर पता लगाया जा सकता है।
Der Vorteil beim Abwassermonitoring ist, dass wir tatsächlich alle Infizierten erfassen, denn jeder von uns muss natürlich aufs Klo und die Ausscheidungen landen in jedem Fall in der Kläranlage.
waste water की निगरानी का फ़ायदा ये है कि हम असल में सभी संक्रमित लोगों का रिकॉर्ड रख पाते हैं, क्योंकि हम में से हर कोई bathroom जाता है। हमारा मलमूत्र हर हाल में waste water treatment plant पहुँचता है।
Das heißt, man bekommt tatsächlich von allen im Einzugsgebiet der Kläranlage die Ausscheidungen und findet deswegen auch die Virenrückstände, die die Infizierten eben ausscheiden, im Abwasser wieder.
इसका मतलब है कि उस waste water plant के इलाके में रहने वाले हर इंसान का मलमूत्र यहाँ आता है। इसके कारण वायरस के जो अवशेष संक्रमित इंसान के मलमूत्र के साथ बहकर Wastewater में मिलते हैं, वो भी यहाँ पहुँचते हैं।
Und damit erfasst man auch die Dunkelziffer, denn nicht alle, die infiziert sind, erkennen ihre Infektion und werden getestet.
इससे संक्रमण के ऐसे मामले भी पता चल जाते हैं जो दर्ज नहीं हुए।
Treatment plant पहुंचने वाले Wastewater की पड़ताल सामान्य है। इसमें प्रदूषक तत्व, नाइट्रेट कंटेंट और पीएच वैल्यू की जांच की जाती है। इसके लिए ऑटोमेटिक सैंपलर हर दो घंटे पर एक छोटी बोतल में पानी भरता है। बेन्यामिन वुल्फ हर दिन तय समय पर नमूनों की जांच करते हैं।
Diese Flasche hier ist für unsere Corona-Untersuchung.
ये बोतल कोरोना sampling के लिए है।
Die größere Flasche äh, ist für unsere Probe, unsere tägliche Kontrolle, die wir machen.
बड़ी बोतल हमारी sampling के लिए है जो हम रोज़ाना करते हैं। इस बड़ी बोतल को महीने भर तक फ्रीज करके रखा जाता है ताकि ज़रूरत पड़ने पर हमारे पास sample सुरक्षित रहें।
Zusätzlich wird die große Flasche einen Monat lang dann äh, zurückgehalten. Das ist eingefroren, dass wir da immer noch mal Rückstellproben haben.
दो साल पहले डार्मस्टाट यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर सुजाने लकनर ने पता लगाया कि Wastewater के नमूनों से जाना जा सकता है कि किसी इलाके में कितनी तेजी से और कितने असरदार तरीके से कोरोना वायरस फैल रहा है। उस समय वो अपनी टीम के साथ मिलकर कोरोना की जल्दी पहचान करने के तरीके खोज रही थीं और उन्हें Wastewater में इसके सुराग मिले।
Die Daten könnte man dazu nutzen, das Infektionsgeschehen in einem Einzugsgebiet der Kläranlage einzuschätzen.
sewage treatment plant में जिस इलाके का Wastewater पहुंचता है, वहां संक्रमण के मामलों का पता लगाने के लिए ये डेटा इस्तेमाल हो सकता है।
Und man könnte damit Entscheidungen treffen, muss ich mehr testen, weniger testen, also kann ich wieder lockern, je nachdem, ob wir hohe oder niedrige Werte im Abwasser finden.
आप फैसले ले सकते हैं कि टेस्ट की संख्या घटाई जाए या बढ़ाई जाए या फिर कोरोना पाबंदियों में ढील दी जाए या नहीं।
उस समय ये एक बड़ी कामयाबी थी। नीदरलैंड्स, स्पेन और अमेरिका में कई जगह इस तरीके को अपनाया गया, क्योंकि लाखों कोरोना टेस्ट करने के मुकाबले ये कहीं सस्ता था। अब 2022 में 20 जर्मन नगर पालिकाएं Wastewater monitoring के इस पायलट प्रोजेक्ट में हिस्सा ले रही हैं।
Es ist so, dass
ऐसा है कि लक्षण उभरने के कुछ दिन पहले ही संक्रमित मरीजों के मलमूत्र में वायरस की मौजूदगी दिखने लगती है।
Personen, die infiziert sind, tatsächlich schon einige Tage, bevor sie tatsächlich Symptome entwickeln, Viren ausscheiden.
इसलिए Wastewater सैंपल देखकर पहले ही पता लग सकता है कि संक्रमण की क्या रफ्तार है।
Insofern kann man auch sehr viel früher im Abwasserbereich erkennen, wo der Trend hingeht.
इस तरह तैयारी के लिए हमें करीब पाँच से दस दिन का समय मिल जाता है।
Also wir haben ungefähr einen Vorlauf von fünf bis zehn Tagen.
ज़ारलैंड फ्रांस की सीमा के नज़दीक पड़ता है, इसीलिए फ्रांस से आने वाले Wastewater की सफाई भी यहाँ जर्मनी में होती है और अब इसकी जांच भी हो रही है। इसके नतीजे कोरोना महामारी खत्म होने के बाद भी काम आ सकते हैं।
Man möchte das Ganze auch gerne ausweiten auf andere Krankheitserreger, zum Beispiel Influenza damit oder äh, auch Polio damit überwachen, was nach wie vor Themen sind.
हम दूसरे वायरसों की पहचान में भी यही प्रक्रिया इस्तेमाल करना चाहते हैं, जैसे इन्फ्लुएंजा या पोलियो की निगरानी के लिए भी ये तरीका अपनाया जा सकता है। इस पर अमल के लिए ज़रूरी है कि यहाँ इस पर काम हो और पता लगाया जाए कि इसे व्यवहार में कैसे लाया जा सकता है।
Und dafür möchte man hier Erfahrungen sammeln, wie das einfach praktisch auch funktionieren kann.
फिलहाल सार्स कोव टू की जांच के लिए पूरे जर्मनी से लिए गए waste water sample central laboratory भेजे जा रहे हैं डाक के जरिए। शायद बाद में ये जांच सीधे साइट पर की जा सकेगी, तब Wastewater नमूनों की जांच के नतीजे और जल्दी मिल पाएंगे।